नमस्कार, मैं Praveen bajpai अपने YouTube channel math with Praveen bajpai पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। थंबनेल से देख के आपको पता चल गया होगा कि आज के इस वीडियो में हम लोग किस टॉपिक पे बात करने वाले हैं। जी हां, SSC CGL 2023 का जो एग्ज़ाम है उसकी डेट के रिगार्डिंग ढेर सारी र्यूमर फैल रही है। कोई कुछ बोल रहा है, कोई कुछ बोल रहा है। तो मैंने सोचा कि इस टॉपिक पे आपको एक ऑथेंटिक वीडियो बना के दिया जाए ताकि आपको सारी जानकारी अच्छे तरीके से और ऑथेंटिक वे में बताई जा सके। तो आज के इस वीडियो में आपको ये बताने वाला हूँ कि SSC CGL 2023 का जो एग्ज़ाम है वो कब तक हो सकता है आपका। उसके अलावा SSC का 2023-24 का जो कैलेंडर है वो कब तक आपका आएगा। उसके अलावा एक और गुड न्यूज़ आपके लिए ये है कि इस बार भी आपको CGL में या किसी भी 2023 के एग्ज़ाम में, चाहे वो CHSL का हो, चाहे वो MTS का हो, चाहे GD का हो, आपको बम्पर वैकेंसी देखने को मिलेंगी। अब ऐसा मैं यूं ही नहीं बोल रहा हूँ, इसके पीछे का रीज़न भी मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बस आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आप पूरा देखिए। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि एग्ज़ाम कब तक होगा। तो उसके लिए आपको ये समझना होगा कि कैलेंडर कब तक आएगा। तो कैलेंडर के लिए आप इतनी बात समझ लीजिए कि जब तक 2022-23 के जितने भी एग्ज़ाम हैं उनका कंप्लीटली वो नोटिस जो है वो नहीं आ जाएगा, जब तक कि नोटिफिकेशन नहीं आ जाएंगे तब तक कि दूसरा प्रोसेस आपका स्टार्ट नहीं होगा। तो ये मान के चलिए कि 31 मार्च तक जितने भी नोटिफिकेशन 2022-23 के आने हैं वो सारे के सारे आपके आ जाएंगे। जब 2022-23 के सारे नोटिफिकेशन आपके आ जाएंगे उसके बाद अगला जो ईयर है यानी कि 2023-24 है उस पर काम होना स्टार्ट होगा। यानी कि जो भी आपका कैलेंडर आएगा वो मार्च के बाद आएगा। तो उम्मीद ये है कि जो कैलेंडर SSC का है वो अप्रैल या मई में आपको देखने को मिलेगा। उसके अलावा अगर हम बात करें कि CGL का एग्ज़ाम कब तक होगा, तो एक इन्फॉर्मेशन है मेरे पास कि डायरेक्टली जो DOPT है उसको इंस्ट्रक्शंस हैं PMO की तरफ से, क्योंकि आपको पता है कि वैकेंसी जो है वो मिशन मोड पे चल रही है और दिसंबर जो 2023 का दिसंबर है उस दिसंबर तक 2022 CGL 2022 और 2023 दोनों कंप्लीट करा लिए जाएंगे, क्योंकि 2024 में आपका इलेक्शन है और वैकेंसी पे बहुत ज़्यादा फोकस है। आप लोग देख पा रहे होंगे कि मोदी जी ने वादा किया है कि 2023 में, केवल 2023 में 10 लाख वैकेंसी वो भरेंगे। और आप लोग देख पा रहे होंगे कि हर 22 तारीख को रोजगार मेला लग रहा है जिसमें ज्वाइनिंग लेटर जो है वो ज्वाइनिंग जो है वो दी जा रही है। तो कहीं ना कहीं पूरा फोकस आप लोगों पे है। उसके अलावा सेंट्रल लेवल की अगर बात करें तो यहाँ पे तो फोकस है, स्टेट जहाँ पे चुनाव है वहाँ पर भी फोकस हो रहा है। तो ये अच्छी खबर है आपके लिए कि जो आप हैं उन पे बहुत ज़्यादा फोकस है, क्योंकि कहीं ना कहीं जो इलेक्शन है उससे आपको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। तो जो आपका एग्ज़ाम है, जो CGL का जो एग्ज़ाम है, वो ये आप मान के चलिए कि जो एग्ज़ाम आपका है वो जून या जुलाई जून या जुलाई तक आपका जो एग्ज़ाम है वो कंडक्ट करा लिया जाएगा, क्योंकि पूरा एग्ज़ाम जो प्री और मेंस है उसको कराने के लिए कम से कम 6 महीने का टाइम चाहिए, ठीक है। तो पूरा जो वैकेंसी है उसको फिलअप करने में 6 महीने का टाइम लगेगा। तो ये मान के चलिए कि जून से जुलाई तक आपका जो प्री का एग्ज़ाम है CGL 2023 का वो आपका हो जाएगा। और वैकेंसी की अगर हम बात करें तो वैकेंसी जो है वो इस बार भी आपको कम से कम, ये मैं मतलब कह सकता हूँ अपने अनुमान से कि जो वैकेंसी आपको 2022-23 में दिख रही है 25 से 36 हज़ार के बीच में, आपकी 25 से 38 हज़ार के बीच में होंगी, तो उससे ज़्यादा या उसके बराबर ही रह सकती हैं, ज़्यादा ही रहेंगी, ज़्यादा ही रहने का अनुमान है, क्योंकि कहीं ना कहीं आप पूरा टारगेट हो। और ये बात मोदी जी को भी पता है कि अगर इलेक्शन जीतना है तो कहीं ना कहीं युवाओं के लिए काम करना पड़ेगा। तो वैकेंसी मिशन मोड पे चल रही है और हर जगह आपको वैकेंसी ठीक ठाक देखने को मिलेंगी। तो वैकेंसी की अगर बात की जाए तो जितनी वैकेंसी आपको 2022-23 में दिख रही है उतनी वैकेंसी आपको 2023 में भी दिखेंगी। तो आपका जो एग्ज़ाम है, जो एक्यूरेट डेट है वो ये है कि जून से जुलाई तक आपका जो एग्ज़ाम है वो कंडक्ट हो जाएगा, एग्ज़ाम हो जाएगा। तो जो बच्चे जिनका इस बार ठीक ठाक प्री नहीं गया है या जो फ्रेशर हैं, जो कहीं ना कहीं उनका एज लिमिट पूरा नहीं हो रहा था इस बार, तो उनको क्या करना है, आपको मुकाबला जो करना है वो उन लोगों से करना है जो कई टाइम से प्रिपरेशन कर रहे हैं। कई हो सकता है जो जिनका इस बार नहीं हुआ, या कुछ ऐसे भी स्टूडेंट बैठते हैं जो सेलेक्ट होते हैं, तो उनको अगर आपको बीट करना है तो अभी से एक प्रॉपर वे में प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दो। जो अपने बेसिक्स है, चाहे वो मैथ्स के हों, चाहे वो इंग्लिश के हों, चाहे वो जीएस के हों, इनको आपको बहुत मजबूत करना। और जो प्रीवियस क्वेश्चन है वो एसएससी के किसी भी एग्जाम में पूछे गए हों, वो सारे के सारे आपके जबान पे होने चाहिए, तभी आप इस एग्जाम को क्वालिफाई कर सकते हो। तो ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी जो मुझे आप लोगों तक शेयर करनी थी। उम्मीद करता हूँ कि सारी जानकारी आप अच्छे तरीके से समझ पाए होंगे। आपको करना क्या है, इस वीडियो को ज़्यादा शेयर करना है। उसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।